Hello guys, welcome back to my channel. आज मैं एक ऐसी सब्जी की रेसिपी शेयर कर रही हूँ जो स्वाद और सेहत से भरपूर है, जिसे हम लोग खेक्सी बोलते हैं। इसे आपके यहाँ क्या बोलते हैं मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना, क्योंकि अलग-अलग स्थान में इसे अलग-अलग नाम से जाना जाता है। इसे पहले से अच्छे से धो लेना है, उसके बाद हम इसे धोकर इसे कट कर लेंगे। आप चाहे तो इसे राउंड राउंड में भी कट कर सकते हैं। मैं इसे लंबे लंबे में पतले पतले स्लाइस में कट कर रही हूँ। हम ऐसे ही सभी खेक्सी को अच्छे से स्लाइस कर लेंगे। उसके बाद इसे सबको अच्छे से कट करने के बाद एक बार और अच्छे से धो लेंगे। मैं इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बनाऊंगी जो बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनकर तैयार होता है और हमारे शरीर के लिए बहुत ज़्यादा लाभदायक होता है। तो मैं इसी तरह सभी खेक्सी को लंबे लंबे पतले पतले स्लाइस में कट कर ली हूँ और इसे एक बार अच्छे से धो लेंगे ताकि इसमें थोड़ा बहुत जो मिट्टी लगा होता है, डस्ट होता है, वो अच्छे से निकल जाए। ये सब्जी सीजन में ही मिलता है, बरसात के सीजन में ही मिलता है, सभी सीजन में नहीं मिलता है। तो इसे एक बार ज़रूर से खाना चाहिए। इसे मैं बहुत ही अच्छे से रगड़ रगड़ के धो लूँगी। इसके बाद इसका पानी निकाल दूँगी। उसके बाद हम इसमें तड़का लगाने के लिए यहाँ पर लहसुन कट करेंगे। मैं इसे बहुत ही सिंपल तरीके से बना रही हूँ और सिंपल तरीके से ये बहुत ज़्यादा टेस्टी बनकर तैयार होता है। मैं इसके तड़का में सिर्फ लहसुन, जीरा और लाल सूखी मिर्च ही ऐड करूँगी और इसमें प्याज व्याज ऐड नहीं करूँगी। आप चाहे तो इसमें कर सकते हैं, हरी मिर्च और प्याज का भी तड़का ऐड कर सकते हैं। मैं यहाँ पर गैस ऑन करके कढ़ाई गर्म कर ली हूँ और इसमें मैं तेल ऐड करूँगी। तेल अच्छे से गर्म होने देना है। जैसे ही अच्छे से गर्म हो जाएगा तो हम इसमें कटे हुए लहसुन ऐड कर लेंगे। लहसुन थोड़ा सा ब्राउन हो जाएगा तो इसमें एक छोटा चम्मच जीरा ऐड करूँगी और यहीं पर मैं एक सूखी हुई लाल मिर्च ऐड कर रही हूँ। इसे अच्छे से कलर आने देते हैं। उसके बाद इसमें धुले हुए खेक्सी ऐड कर देंगे और इसे दो मिनट के लिए ढक देंगे। यहाँ पर दो मिनट हो गए हैं। अब इसमें अच्छे से चम्मच चला लेंगे। यहाँ पर हम गैस का फ्लेम स्टार्टिंग में हाई रखेंगे। उसके बाद जैसे ही तीन से चार मिनट हो जाएगा तो गैस का फ्लेम मीडियम रखेंगे और इसे मीडियम फ्लेम में अच्छे से ढक ढक कर इसे बहुत ही अच्छे से इसको भूनेंगे। इसका कलर थोड़ा सा चेंज हो जाने देंगे, तब तक इसे अच्छे से भून लेंगे। इसे ढक कर पकाने से बहुत जल्दी सॉफ्ट हो जाता है और इसमें टाइम बहुत कम लगता है। अब यहाँ पर मैं तीन मीडियम साइज़ का टमाटर ली हूँ और टमाटर को बारीक बारीक से कट कर लूँगी। आप अपने हिसाब से टमाटर कम ज़्यादा कर सकते हैं।
और इधर सब्जी में बीच बीच में चम्मच चलाते रहना है ताकि वो नीचे से चिपक न जाए, क्योंकि नीचे से चिपक जाएगा तो इसका स्वाद बिल्कुल भी अच्छा नहीं लगेगा। यहाँ पर मैंने टमाटर कट कर लिया है। अब यहीं पर मैं थोड़ा सा धनिया, हरा धनिया की पत्ती ली हूँ और इसे भी बारीक बारीक कट कर लूँगी। अब हम इधर सब्जी देख लेते हैं, ये बहुत ही अच्छे से फ्राई हो गया है। आप यहाँ पर देख सकते हैं इसका कलर अच्छे से चेंज हो गया है, इसका कलर ब्राउन हो गया है। तब यहीं पर हम टमाटर ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर कटे हुए टमाटर ऐड कर देती हूँ और जैसे ही टमाटर ऐड करेंगे उसके बाद हम इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड कर देंगे। और नमक ऐड करने के बाद इसे लगभग दो मिनट के लिए ढक देंगे ताकि टमाटर बहुत ही अच्छे से सॉफ्ट हो जाए। अब यहाँ पर हम गैस का फ्लेम हाई रख सकते हैं दो मिनट के लिए और टमाटर जैसे ही सॉफ्ट हो जाएगा तो हम गैस का फ्लेम मीडियम रख देंगे। यहाँ पर हम इसे चम्मच चला लेंगे और जैसे ही टमाटर अच्छे से सॉफ्ट हो जाएगा तब हम इसमें सूखे मसाले ऐड करेंगे। मैं यहाँ पर दो छोटा चम्मच धनिया पाउडर ऐड कर रही हूँ और यहीं पर मैं आधा छोटा चम्मच लाल मिर्च का पाउडर ऐड करूँगी और मैं इसमें आधा छोटा चम्मच हल्दी पाउडर ऐड करूँगी। आप अपने हिसाब से मसाला कम ज़्यादा कर सकते हैं और इसमें चाहे तो आप सब्जी मसाला भी ऐड कर सकते हैं। अब इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे लो फ्लेम में दो मिनट के लिए बहुत ही अच्छे से भूनेंगे ताकि सब्जी में बहुत ही अच्छा टेस्ट आ जाए। मसाले दो मिनट के लिए लो फ्लेम में अच्छे से भूनना है। अब यहाँ पर ये सब्जी रेडी हो गया है। अब इसमें हम हरा धनिया की पत्ती ऐड कर लेंगे और इसे सर्विंग बाउल में ऐड कर लेंगे। ये सब्जी कैसे लगी मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना। I hope आज की रेसिपी पसंद आई होगी। पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, राधे राधे। अपना ख्याल रखिए, अपनों का ख्याल रखिए। Thanks for watching.